सीता सिंह रावत जी की बात करें, काफ़ी दिनों से संघर्ष कर रहे हैं और मैं देख रहा कि काफ़ी लोग उस संघर्ष में साथ भी दे रहे हैं। क्या कहेंगे आज जिस तरह स्थापना दिवस यहाँ पे मनाया गया?
देखो, मैंने तो लिखित भी सभी साथियों को दे दिया और आप मीडिया को भी बताना चाहता हूँ कि ये तो 22 साल तो इस रिटायर्ड एसोसिएशन का है। मैं तो 1966 में 12 बारह उन्नीस सौ छियासठ को जो एसोसिएशन नॉन गजेटेड कर्मचारी जो संघ बना था, उसका भी एक्टिव वर्कर था। लगा लिए कितने साल हो गए, लेकिन मिला है, ऐसा नहीं है। अभी हमारे साहब ने बताया, बिल्कुल मिला है। छियासठ के संघ में जब हम पे नी कर बो कर ऊपर स्वाफा, आप देखो आज मौज आ रही है। और असलियत बताऊं, आज दिल्ली पुलिस के लाखों हमारे जवानों को कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। क्यों? सुबह घर से आते हैं, शाम को चले जाते हैं। परेशानी किनको है? एक जो लोकल पुलिस है, जो थाने में रहती है, दिन में भी ड्यूटी, रात में भी ड्यूटी, और जो आईओ बना रखे हैं वो दिन में कोर्ट में, रात को पेट्रोलिंग, घर जाने में भी परेशानी, कोई हफ्ते में रेस्ट नहीं, महीने महीने दो दो महीने में रेस्ट नहीं मिलता, छुट्टी में नहीं मिलती, आत्महत्या कर लेते हैं। आत्महत्या करना कोई, मैं उनको सम्मान नहीं देता, ये तो एक निर्बल आदमी की कायरता की बात है। आत्महत्या क्यों करते हो? यदि तुम में दम है, तुम्हारी बात नहीं मानी, सलूट मारो। सलूट मारने से नहीं मानता, तुम्हारा कोई ठोकर मारता है तो मैं खुल्लम खुल्ला कहता हूँ, तुम भी मारो ठोकर। अरे पांडे भी तो थे अठारह सौ सत्तावन के पहले गदर में, पुलिस गदर बोलते हैं उसको, स्वतंत्रता आंदोलन पहला आंदोलन था अठारह सौ सत्तावन का। मंगल सिंह पांडे ने हथियार उठा दिए थे। अरे मंगल सिंह पांडे बनो, शहादत के लिए कुछ तैयार हो, इस तरह से अपने आप मार रहे हो। अरे तुम में हिम्मत है तो किसी को मार के तो मरो।
सर, फिर एसोसिएशन की क्या मांग है, क्या मांग की जा रही है?
नहीं, एसोसिएशन की जो सबसे बड़ी मांग है वो है हमारे जो सर्विंग जवान हैं उनकी भी पुलिस रूल के मुताबिक एसोसिएशन बननी चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट से बड़ा तो कोई कोर्ट है नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है 2009 का, और इसमें पुलिस रूल्स के मुताबिक हम एसोसिएशन बना सकते हैं। और फिर जो रेस्पोंडेंट हैं पुलिस प्रशासन, सीपी, लेफ्टिनेंट गवर्नर या गृह मंत्रालय, उनको हमसे बात करनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश को भी नहीं मानते ये लोग बाग। किसकी मानेंगे? अब पे कमीशन का चंडीगढ़ का चल रहा है, चंडीगढ़ का पे स्केल का चल रहा है, तो चंडीगढ़ के पे स्केल के लिए हमारे राव साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट से हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट से कैट गए, कैट ने कहा अरे ये तो पे कमीशन का मामला है, पे कमीशन गए और फिर पे कमीशन के लिए कोई कमेटी बनाई हमारे स्पेशल सीपी की, और उसने फिर रिपोर्ट में लिख दिया एक पैरा, हमारे जवान बहुत खुश हैं, इसी पे स्केल से बहुत खुश हैं, इन्हें कोई फालतू पे का स्केल नहीं चाहिए। खत्म मामला। बताइए।
सर मैं देख रहा आपके आगे काफ़ी बड़ी फाइल है, आखिर ये क्या है फाइल में?
नहीं, मेरे पास में जो फाइल है ये सब फाइल जो है मैंने दे भी दिया है, इसमें सब जो है मीडिया के भी हैं, ये राष्ट्रपति को है, ये राष्ट्रपति को अपील है, 2018 में अपील करी, सुप्रीम कोर्ट में एक अपील लगाई जब आपके ये कारगिल में हमारे 42 जवान शहीद हुए। हम जो गवर्नमेंट ने उन्नीस सौ सड़सठ में चौदह चार उन्नीस सौ सड़सठ को जो आंदोलन हुआ, हमको डिसमिस किया आर्टिकल 311 टू सी में, बिना नोटिस के राष्ट्रपति कर सकता है, राष्ट्रपति करेगा गवर्नमेंट के अप्रोच से। इंदिरा जी ने उनको अप्रोच किया, उन्होंने मना कर दिया, लेकिन इंदिरा जी तो हैकर थी ना, उन्होंने सेक्रेटरी से ही साइन करवा के हमें डिसमिस करवा दिया। तो मैंने कहा कि वो जो हमने जो गलती की है, अनुशासन तोड़ा है हमने, हमने कोई इस तरह की बात करी है तो हमको डिसमिस कर दिया। और एक गृह मंत्री के 42 जवान एट ए टाइम और वो मार दिए जाते हैं, उनके आज तक कोई भी आयोग वगैरह कुछ भी नहीं बना, बहुत बड़ी बड़ी मांग हुई उसकी। इनको क्यों नहीं आर्टिकल थ्री टू सी में क्यों नहीं डिसमिस किया जाए? ये भी तो देश की सुरक्षा के लिए खतरा है जो हम पर लगता है। और सुप्रीम कोर्ट ने मेरी बात सुनी, इन पर्सन अपेयर हुआ मैं, 3 मिनट मेरी बात सुनी सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस ने। <laughs> उसने बहुत अच्छे आदमी थे, मेरे पास जजमेंट भी है, इसमें भी है। उन्होंने कहा आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। दूसरे जज, जो दो जज और बैठे थे तो उनकी तरफ देखे, लेकिन हम राव जी क्या कर सकते हैं, हार्ड एंड डिसमिस कर दिया। तो ये तो जो कानून लागू होता है ये तो हम पे होता है, कानून तो सिर्फ दिखाने के लिए आईना है, ये तो हम पे लागू, उन पे कोई लागू नहीं होता। और फिर ये जो मीडिया बात कर रहा है, मैं तो एक बात कह रहा हूँ, मैंने अभी पहले भी यही कहा है अपने साथियों से भी, संगठित हो जाओ, कोई दिन दूर नहीं है। और फिर वो लैला मजनू का सुना होगा, वो मजनू से किसी ने कहा अरे मजनू लैला आ गई जा, तो फिर मजनू ने क्या कहा, क्या गर्ज है मजनू को जो खुदा दरबारे जाए, अरे गर्ज है लैला की तो खुद खुदा बन के आ जाए।
हमें संगठन हो तो <laughs> प्रशासन, शासन, ये कोई बड़ी बात नहीं है।
अभी आप कुछ बोल रहे थे कि 20 फरवरी को कुछ होने जा रहा है।
20 फरवरी को तो मैंने कुछ भी नहीं कहा, मैंने तो 16 फरवरी दिल्ली पुलिस स्थापना दिवस तक भारत सरकार को, प्रशासन को मैंने कहा है कि जो भी हमारा मेमोरेंडम आज पास हुआ है इसको लागू करें, इसको मानें, हमें बुलाएं, और अन्यथा फिर कुछ न कुछ हम फिर बाद में करेंगे। वक्त आने दे, बता देंगे तुझे आसमां, हम अभी से क्या बताएं <laughs> क्या हमारे दिल में है।
ऐसा क्या
जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।
सर क्या कहेंगे अगर दिल्ली पुलिस की बात करें या अन्य जो और भी बहुत सारी सेना है उनको लेके जो मांगे बार बार उठाई जाती है और आज यहाँ पे बाईसवां स्थापना दिवस मनाया गया।
मैं H R Singh, ex A D G C R P F, chairman confederation of martyrs welfare association. मैं दिल्ली पुलिस की सभी जायज़ मांगों का समर्थन करता हूँ और सरकार को ये चाहिए कि जो लोग 24 घंटे ड्यूटी देते हैं, जो देश की कानून व्यवस्था में अपना पूरा योगदान दे रहे हैं, उनका तो जीवन पूरा बलिदान के बराबर है। मरने के बाद नहीं, जीते जी बलिदान है, क्योंकि बच्चों के साथ बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य और उनके किसी भी चीज़ में वो शामिल नहीं हो सकते, शादी और त्योहारों में शामिल नहीं हो सकते। इसलिए दिल्ली पुलिस को, जो राजधानी की पुलिस है, पूरे देश में एक मॉडल पुलिस के तौर पे सारी सुख सुविधाएँ देनी चाहिए। ड्यूटी के घंटे फिक्स होने चाहिए और जितने भी ये चीज़ें मांग रहे हैं वो सब बिल्कुल जायज़ हैं और अविलंब उस पर सरकार को तुरंत कार्रवाई करने की आवश्यकता है।
सर अगर हम सीआरपीएफ की बात करें या अर्धसैनिक और भी बहुत सारी है, उनकी भी काफ़ी मांगे हैं, वन पेंशन की हो, जैसे दिल्ली पुलिस की मांगे ऐसे उनकी भी उठते आ रही।
सभी की मांगे हैं और मांगे ये हैं कि अभी जैसे सरकार ने अग्निवीर एक व्यवस्था ले आई, अग्निवीर आर्मी में ले आए, उनको पेंशन नहीं है, तो ये तो एक सरकार के रवैये पे निर्भर करता है कि सरकार की क्या सोच चल रही है। लेकिन जो अर्धसैनिक बल हो, चाहे सैनिक हो, चाहे पुलिस बल हो, सब लोग जो 24 घंटे देश के लिए अपना कुर्बान कर रहे हैं, अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, उनकी जितनी भी मांगे हैं, उनकी तनख्वाह बहुत अच्छी होनी चाहिए, उनकी सुविधाएं बहुत अच्छी होनी चाहिए, उनके बच्चों के एजुकेशन की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, उनकी स्वास्थ्य सेवा में उनको प्राथमिकता मिलनी चाहिए। जैसे आर्मी सैनिक स्कूल है, ऐसे क्यों ना पुलिस सैनिक पुलिस स्कूल हो और सैनिक स्कूल हो। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये मांगे, ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि इतने लंबे समय तक इनको मांगना पड़ रहा है। ये तो सरकार का दायित्व है, अपने आप इसका संज्ञान लेके इन सब चीज़ों पे कार्रवाई करनी चाहिए। और इसके लिए एक ऐसा कोई व्यवस्था हो मिनिस्ट्री में जो कि एक कमेटी बने जो तत्काल इन लोगों को बुला के पूछे कि साहब बताओ ये क्या क्या चीज़ें, और उसको डे टू डे बेसिस पे इन चीज़ों का हल होना चाहिए। ये इतना समय लग रहा है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
सर जैसे कहा जाता है बेल्ट की नौकरी, अगर सभी बेल्ट वाले एक साथ मिल के अपनी आवाज़ उठाए क्या समाधान होएगा?
हम तो ये बात कहते हैं कि हमें अपनी बात बहुत अनुशासन में और बहुत अच्छे तरीके से, सलीके से रखनी चाहिए। वो जो आंदोलन करना और जो सरकार के खिलाफ नारेबाजी करना, वो इसका समाधान नहीं है। अभी हम लोग उत्तराखंड के गवर्नर से मिले, वो लेफ्टिनेंट जनरल हैं मिस्टर गुरमीत सिंह। उनको हमने कहा, मैं साहब ये चीज़, बोले बिल्कुल ऐसे हाथ कांपने लगे, बोले मैं तो ज़िंदगी भर ये नौकरी की है, जीते जी सम्मान नहीं तो मरने के बाद तो होना चाहिए। समझते सब हैं जितने भी राजनीति के लोग हैं, पर उनको समय नहीं है। एक ऐसी संस्था की ज़रूरत है जो जितने भी जितने भी ग्रीवांस रिड्रेसल है, जितने भी इनके मुद्दे हैं, उनको हल करने के लिए एक ऐसी मिनिस्ट्री में एक समिति की ज़रूरत है।
जय हिंद, जय हिंद।
अब गृह मंत्रालय खुद ओवरबर्डनड है, उनको इन चीज़ों की फुर्सत ही नहीं है और मसले इतने रहते हैं देश के कि इन पुलिस सुधारों के लिए और इन पर देखभाल करने के लिए गो टाइम ही नहीं है। होम सेक्रेटरी को टाइम नहीं है, गृह मंत्री को टाइम नहीं है, राज्य गृह मंत्री को टाइम नहीं है। एक ऐसी कमेटी होनी चाहिए जो इन सब चीज़ों को तरतीब वाइज एक निर्धारित समय सीमा के अंदर इनको देखे और इन पर हल किया जाए।
ये कमेटी किसके द्वारा बनाई जाए, किससे मांग करे कमेटी की?
ये कमेटी जैसे पहले एक आंतरिक सुरक्षा का मंत्रालय सेपरेट था, अभी गृह मंत्रालय उसके अंदर सारी चीज़ें आ जाती है, तो एक इस तरह की सिस्टम होना चाहिए गवर्न करने का। अब जैसे दिल्ली पुलिस में कमिश्नर साहब हैं, एक सरकार ने ऑर्डर किया था कि जब भी ये अधिकारी रिटायर होते हैं तो वेल इन एडवांस दो साल के मिनिमम टेन्योर के लिए ये पोस्टिंग होनी चाहिए। तो जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है वो पुलिसिंग में बहुत कम से कम होना चाहिए, टेन्योर पोस्टिंग होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, जिससे लोगों में कॉन्फिडेंस आए और लोग उस चीज़ में गर्व महसूस करें। तो जो अभी हमारे कोई साथी कह रहे थे कि मोराल बहुत नीचे स्तर पे आ गया, उसका कारण यही है कि समस्याएँ जो है बहुत लंबे समय तक चल रही हैं, लोगों को विश्वास नहीं है। और धीरे धीरे मैं देख रहा हूँ कि ये आज आपको लग रहा है सब चीज़ें बदल जाएंगी। हमारे कोशिश करने से जब हम सही अपने अनुशासित तरीके से इन चीज़ों को सही अधिकारी तक पहुंचाएंगे तो मुझे पूरा भरोसा है कि ज़रूर वो इस बात को सुनेंगे। हम कोई गैर जायज़ चीज़ थोड़ी मांग रहे हैं, कोई गैर कानूनी काम थोड़ी कर रहे हैं, अनुशासन में रहते हुए अपनी बात प्रोजेक्ट कर रहे हैं। अब आजकल क्या अकाउंटेबिलिटी नहीं है नेताओं की, कहीं भी आप जाओ, हाँ हाँ देखेंगे देखेंगे, कब तक देखेंगे, एक साल, दो साल, दस साल, अब इतने साल हो गए। अब ये सब जो एसोसिएशन वाली बात है, सरकार इसलिए डरती है कि भाई ये कोई हंगामा ना कर दे, बलवा ना कर दे, हथियार ना उठा ले, लेकिन अनुशासित तरीके से अपनी बात कहने का हक सबको होना चाहिए। और ये जो रिस्ट्रिक्शन है सरकारी कर्मचारियों पे, मैं ये समझता हूँ ये ठीक नहीं है। हर विभाग में एक व्यवस्था होनी चाहिए जहाँ वो रिड्रेसल ग्रीवांस का व्यवस्था हो, अपनी बात को कह सके, पर लेकिन अनुशासित तरीके से और अच्छे तरीके से, जो दूसरे आदमी को बुरा ना लगे।
डिमांडें बहुत हैं, कोई नई नहीं है, पीछे से चली आ रही हैं, दशकों से चली आ रही हैं। जैसे पे स्केल वाली बात है, पे स्केल हमारे एम्प्लॉयज़ के खासकर हेड कांस्टेबल के और स्टेट से भी काफ़ी कम है।
ये जिन्होंने भरे भाई ये
कोर्ट में भी फाइट की है हमने, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारी, जायज़ बात होते हुए। दूसरी ये है अगर भाई लंबी ड्यूटियां हैं थानों में, खासकर महीना महीना कोई रेस्ट नहीं मिलता, दिन में भी ड्यूटी, रात में भी ड्यूटी, एक बंधुआ मजदूर की तरह हमारे एम्प्लॉय से काम लिया जा रहा है, कोई सुनवाई नहीं होती कहीं भी। कागजों में पता नहीं क्या क्या सुंदर बातें लिखी होती हैं, मौके पर व्यवहार में का ऐसा कुछ नहीं है, वो पिसते जा रहे हैं। यही कारण है कि हमारा साथी जो है महीने दो महीने में हर कोई ना कोई सुसाइड कर लेता है। ये सरकार के ही आंकड़े हैं, अखबारों में भी ये चीज़ें आती रहती है टाइम टू टाइम। तो हम तो ये चाहते हैं कि हमारी जो है सर्विस वालों की एसोसिएशन जो लीगल है, रूल में ऑलरेडी जो है ये फ्रेम की हुई है बातें, एसोसिएशन होनी चाहिए सर्विस वालों की। लेकिन हम जानते हैं सीनियर ऑफिसर जो वो एसोसिएशन नहीं बनने देंगे, उनके आराम में उनकी मनमानी में इस चीज़ से खलल पड़ता है, ऐसा वो चाहते नहीं है। फिर भी मेरी गुजारिश है रिटायर वाले जो हमारे आदमी हैं वो एकजुट हों और एकजुट होकर अपनी बातें जो है, उनके पास एक्सपीरियंस भी, उनके पास समय भी है, तो उनको ये संगठित होकर जो सर्विस में दिक्कत उन्होंने उठाई है, आज हमारे साथी उठा रहे हैं, वो मीडिया के सामने, प्रशासन शासन के सामने उठानी चाहिए। और सरकार को भी चाहिए तुरंत कोई ना कोई कमेटी को कमीशन बैठा के इस बात की तह तक जाए कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों।